नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज आपको बताया जाएगा कि स्वयं के पैरों की मिट्टी से आप किस प्रकार से वशीकरण कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पर ध्यान रहे, मांस मदिरा का सेवन करके आपको विधि नहीं करनी है। और अगर आप विधि करने में असमर्थ हैं और वशीकरण आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। मित्रों, आज का उपाय बहुत ही ताकतवर वशीकरण उपाय है। इसमें आपको बताया जाएगा कि स्वयं के पैरों की मिट्टी लेकर आप किस प्रकार से वशीकरण का कार्य कर सकते हो, जिससे पूरी तरीके से आपका प्रेमी आपका गुलाम बन जाएगा। जीवन में आपको इस विधि के अलावा कभी कुछ नहीं करना पड़ेगा। जैसे हमने बताया है वैसे करें, हमारी गारंटी है वशीकरण होकर रहेगा, आपका प्रेमी हमेशा के लिए आपका बन के रहेगा। जिस प्रकार से आप प्यार करते हो उसे, उसी प्रकार से वो भी आपको चाहने लगेगा, आपके ऊपर आकर्षित हो जाएगा। सामग्री जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख रहे हो, आपको अपने सीधे हाथ की एक मुट्ठी जितनी अपने पैरों के नीचे की मिट्टी लेनी है। नंगे पांव आपको कच्चे जमीन पर जाना है और राइट पैर सीधे पांव के नीचे की मुट्ठी, मुट्ठी भर मिट्टी आपको उठानी है। सीधे पांव के नीचे की मिट्टी आपको लगभग सीधे हाथ, दाहिने हाथ की मुट्ठी जितनी आपको मिट्टी उठा लेनी है और उसे विधि में इस्तेमाल करना है। एक काला धागा आपको लेना है और एक आपको सफेद कलर का कपड़ा लेना है। ये सूती रेशमी किसी भी प्रकार का हो सकता है। विधि के अगर समय की बात करें तो किसी भी वार दिन के समय स्नान आदि से निवृत्त होकर, ये विधि दिन में ही होगी, रात्रि में ये विधि नहीं होगी, याद रखना। स्नान आदि से निवृत्त होकर कोई भी वार, कोई भी तिथि, शुद्ध तन मन के साथ, पूरे विश्वास, पूरी श्रद्धा के साथ आपको ये विधि करनी है। और सर्वप्रथम आपको ये जो मिट्टी आपने ली है इसे सफेद कपड़े में डालकर और इसे काले धागे से बांध लेना है और इसे इस पोटली को तैयार कर लेना है। इस प्रकार से आपको पोटली तैयार कर लेनी है। इसमें आपके पैरों के नीचे की मिट्टी है और सफ़ेद कपड़े में बांधकर आपने इसे काले धागे से अच्छे से बांधकर पोटली तैयार कर ली। अब आप इसे बिना अभिमंत्रित किए सीधे पीपल के पेड़ के और ऊपर आपको इसे लटका देना है किसी भी टहनी से, किसी भी टहनी से, शाखा से आपको इसे अच्छे तरीके से इस काले धागे के माध्यम से इसे पीपल के पेड़ के ऊपर लटका देना है और पूरे दिन वहीं पर लटके रहने देना है। ध्यान रखिएगा, अब थोड़ा सा समझने वाली बात है। मान लीजिए आपने सोमवार को ये उपाय शुरू किया, सोमवार को दिन के समय आप 10 से 12 के बीच में आपने इसे पोटली को तैयार करके और पीपल के पेड़ के टहनी पर आपने इसे लटका दिया। फिर आपको दूसरे दिन उसी समय जाना है। सोमवार को अगर आपने इसे बांधा है, लटकाया है पीपल के पेड़ पे, तो आपको दूसरे दिन ही जाना है। पूरे 24 घंटे आपको इसे पीपल के पेड़ के ऊपर लटके रहने देना है। वहीं से वो रश्मियां एकत्र होंगी जो वशीकरण का काम करती हैं। तो आपको 24 घंटे या उससे ज़्यादा, 24 घंटे से कम नहीं होना चाहिए, 24 घंटे से ज़्यादा इसको पीपल के पेड़ के ऊपर लटके रहने देना है। और दूसरे दिन जाकर, उसी समय दूसरे दिन जाकर आपको इसे वापस वहां से उतार लेना है, वहां से निकाल लेना है जिस टहनी पे आपने बांधा है, और उसके पश्चात आपको इसे सीधे हाथ में लेकर 24 घंटे के बाद इसे उतारकर सीधे हाथ में लेकर आपको मंत्र बोलना है, ओम रीम क्रीम नाम सम्मोहनम रीम क्रीम, ओम रीम क्रीम सामने वाले का नाम सम्मोहनम रीम क्रीम, ओम रीम क्रीम सामने वाले का नाम सम्मोहनम रीम क्रीम। ये मंत्र आपको 7 बार बोलना है, सिर्फ 7 बार। इसकी माला कंप्लीट नहीं करनी है। इसे टहनी से उतारकर वहीं पर खड़े खड़े 7 बार आपको ये मंत्र बोलना है और फिर उसके पश्चात आपको ये पोटली खोलकर ये जो मिट्टी है जो अभिमंत्रित हुई है इसे आपको सामने वाले के पैरों में डालनी है, उसके रास्ते में डालनी है, ताकि उसके पैर इस मिट्टी में पड़ जाएं। इसे आप उसके घर के बाहर भी डाल सकते हो, जहां से उसका आना जाना हो, आपके प्रेमी का, आपके पत्नी का, आपके पति का, जहां से भी आना जाना हो, ये मिट्टी आपको उसके पैरों में डाल देनी, उसका पैर इसमें लग जाना चाहिए। और ये जो कपड़ा और जो धागा रहेगा इसे आपको पीपल के पेड़ की जड़ों में ही गाड़ देना है और इस मिट्टी को उसके पैरों में डाल देना है। उसका पैर अगर इस मिट्टी पर पड़ गया तो हम आपको गारंटी देते हैं कि वो पूरी तरीके से आपके वश में हो जाएगा। इतना प्रचंड वशीकरण होगा कि वो व्यक्ति जीवन भर के लिए आपका गुलाम बन के रहेगा जिसके ऊपर आपने ये किया है। जिंदगी भर के लिए आपसे आकर्षित रहेगा, खुद कॉल करेगा, मैसेज करेगा, उम्र भर के लिए आपका बन के रहेगा। तो अगर दाम्पत्य जीवन में किसी भी प्रकार की कड़वाहट है तो आप ये विधि करिए, पूरी तरीके से आपको सफलता मिलेगी। आपका जीवन साथी हमेशा के लिए आपका बन के रहेगा, आपका प्रेमी आपका जीवन साथी बन जाएगा। माता रानी आपको जरूर सफल करेंगी। मित्रों, विधि को लेकर आपके मन में कोई सवाल है या आपसे कोई गलती हो गई है या फिर आप ये विधि आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें। आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी।